हेलो एवरीवन, आप सभी का CheezyCode में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Room Database के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि Room Database है क्या, इसकी क्या नीड है। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो अभी तक क्या हो रहा था, मतलब अभी नहीं, आज से कुछ साल पहले, तो जब भी हमारी ऐप के अंदर कोई रिलेशनल डेटा मैनेज करना होता था तो वहाँ पे हम लोग SQLite का यूज़ कर रहे थे। तो SQLite एक फाइल बेस्ड RDBMS है, मतलब हमारे पास डिफरेंट तरीके के RDBMS होते हैं, रिलेशनल Database मैनेजमेंट सिस्टम। जैसे कि आपने सुना होगा MySQL है, SQL सर्वर है और Oracle है, तो ये क्लाइंट सर्वर बेस्ड है। बट SQLite जो है हमारा वो एक फाइल बेस्ड RDBMS है, मतलब फाइल के अंदर हमारा डेटा स्टोर होता है, इस पर हम लोग क्वेरी कर सकते हैं। तो क्वेरी करने के लिए हम लोग SQL का ही यूज़ करते हैं, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। तो सिंपल है, SQLite एक फाइल बेस्ड RDBMS है जिसमें हम लोग क्वेरी करते हैं SQL की मदद से। तो Android के इनिशियल वर्जन से ही हमारे पास ये SQLite का सपोर्ट है। तो जब भी हमें डेटा मैनेज करना होता है तो वहाँ पे हम लोग SQLite का यूज़ कर रहे थे। बट उसमें पंगा ये था कि हमारे को बहुत सारा Boilerplate कोड लिखना पड़ रहा था। तो कुछ इस तरीके का कोड लिखते थे हम लोग। तो अगर मुझे कुछ Insert करना होता था तो वहाँ पे मैं कंटेंट वैल्यूज़ को ऑब्जेक्ट बनाता था और इस तरीके से हम लोग Insert करते थे। मतलब फॉर एवरी कॉलम हमें इस तरीके से वैल्यूज़ ऐड करनी होती थी और हम लोग इस तरीके से इसको Insert कर रहे थे। तो ये सिर्फ एक टेबल के लिए है। अगर हमारे पास मल्टीपल टेबल्स होंगे तो सबके लिए हमें एक फंक्शन बनाना पड़ेगा। सिमिलरली अगर हम लोग गेट कर रहे थे तो वहाँ पे हम कर्सर ऑब्जेक्ट्स का यूज़ कर रहे थे, कर्सर पे लूप करके डेटा निकालते थे और उनको जावा ऑब्जेक्ट्स में कन्वर्ट कर रहे थे। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को रिमूव करके Room Database ने क्या किया, एक एब्स्ट्रैक्शन प्रोवाइड करी हमें। मतलब SQLite के ऊपर हमें एक लेयर मिली है जो कि हमारी Room Database की लाइब्रेरी है, वो एक रैपर है इसके ऊपर जो हमारी लाइफ थोड़ी सी ईजी कर देगा। तो ये जितना भी Boilerplate कोड लिख रहे थे हम लोग वो सब अवॉइड कर सकते हैं। और भी चीज़ें इंप्रूव हुई हैं, जैसे कि हमारा लिखने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट हो गया है। Compile-Time Verification होता है SQL क्वेरीज का। अगर हम लोग कोई SQL क्वेरी लिखते हैं तो वो कंपाइल टाइम पे ही वेरीफाई हो जाती है कि वो सही है कि गलत है। उसके साथ साथ रूम जो है वो डिफरेंट लाइब्रेरीज़ का भी सपोर्ट करता है, मतलब हमारे पास डिफरेंट लाइब्रेरीज़ के लिए सपोर्ट अवेलेबल है। अगर मैं कोरूटीन्स यूज़ करना चाहता हूँ तो उसके लिए सपोर्ट है, लाइव डेटा का यूज़ करना चाहता हूँ तो उसके साथ भी सपोर्ट है, अगर हम लोग आर एक्स जावा यूज़ करते हैं तो उसके साथ भी सपोर्ट है। मतलब मल्टीपल लाइब्रेरीज़ के साथ भी हमारा सपोर्ट है। तो SQLite से इंटरेक्शन जो है थोड़ा सा ईजी हो गया है Room Database की मदद से। तो देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर ये मोटी मोटी पांच चीज़ें हैं जिनको हम लोग वन बाय वन कवर करेंगे। तो हमारे पास Entities हैं जो हमारे टेबल्स होंगे, DAOs हैं Data Access Objects, इसके थ्रू हम लोग अपने Database को एक्सेस करेंगे। उसके बाद हमारा Database होगा जो भी हमारा Database है, और टाइप कन्वर्टर्स का हम लोग यूज़ करेंगे। तो इनके बारे में वन बाय वन आगे बात करेंगे, इनके एक एक एग्जाम्पल भी देखेंगे और माइग्रेशन के ऊपर भी बात करेंगे। सपोज मैंने एक ऐप लॉन्च कर दिया है, अब वो मेरी प्रोडक्शन पे है, मतलब लोग उसे यूज़ कर रहे हैं। अब बाद में मैं उस Database में कुछ चेंजेस करना चाहता हूँ तो वो चेंजेस कैसे करेंगे उसको हम लोग माइग्रेशन बोलते हैं। तो ये भी कवर करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Entities के बारे में। Entities जो होती हैं हमारे टेबल्स होते हैं। तो अगर मेरे Database के अंदर मल्टीपल टेबल्स हैं तो हमारे पास मल्टीपल Entities होंगी, मतलब एक टेबल के लिए एक Entity. तो ये हमारा एक कॉन्टैक्ट टेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास आईडी है, उसका नाम है और फ़ोन नंबर है। तो इस तरीके से हम लोग डेटा स्टोर करते हैं RDBMS के अंदर। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास एक Entity होगी जो ये बताएगी कि आईडी जो है हमारी प्राइमरी की है, उसके अंदर एक नेम कॉलम है, उसके अंदर एक फ़ोन कॉलम है और उनका डेटा टाइप क्या है। तो इस तरीके से हम लोग एक क्लास बनाएंगे। ये हमारा टेबल है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास ये क्लास होगी। तो यहाँ पे मैंने इसको एनोटेट किया है एट द रेट Entity से।
और यहाँ पे हम लोग ये भी बता सकते हैं कि इस टेबल का नाम क्या होगा। तो मैंने इस टेबल को नाम दिया है कॉन्टैक्ट। तो ये हमारी एक सिंपल डेटा क्लास है जिसके अंदर मैंने ये तीन फील्ड्स डिफाइन किए हैं, आईडी, नेम और मोबाइल, और यही हमारे कॉलम नेम्स हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे कॉलम नेम्स हैं। आईडी को मुझे प्राइमरी की बनाना था, तो यहाँ पे मैंने उसको एनोटेट कर दिया कि हमारी प्राइमरी की है और ये ऑटो जनरेट ट्रू है, मतलब ये अपने आप जनरेट होगी। जैसे जैसे मैं डेटा Insert करूँगा तो इसकी वैल्यू इंक्रीमेंट होती रहेगी अपने आप ही। तो इस तरीके से हम लोग एक डेटा क्लास बनाते हैं। तो जितने भी हमारे टेबल्स होंगे उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास ये Entity क्लासेस होंगी। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, एक Database के अंदर हमारे पास मल्टीपल टेबल्स हो सकती हैं। हर टेबल के लिए हम लोग एक Entity क्लास बनाते हैं और उसके अंदर उसकी प्रॉपर्टीज़ डिफाइन करते हैं कि उसके अंदर कॉलम्स कौन से होने वाले हैं, मतलब उस टेबल के अंदर कौन से कॉलम्स होंगे। अगर उसके अंदर कोई प्राइमरी की है तो वो हमें डिफाइन करनी होगी। तो मेक श्योर करें कि हर टेबल के अंदर एक प्राइमरी की जरूर बनाएं। तो इस तरीके से हम लोग Entities बनाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो Data Access Objects के बारे में बात करते हैं। तो आप नाम से ही समझ पा रहे होगे हमारे Database के अंदर जो डेटा पड़ा है उसको हमें एक्सेस करना है। तो यहाँ पे हम लोग मेथड्स डिफाइन करते हैं कि किस तरीके से हम लोग उसको एक्सेस करेंगे। तो ये एक सिंपल इंटरफेस है जिसके अंदर हम लोग अपने मेथड डिक्लेयर कर देंगे कि मुझे Insert करना है तो ये वाला फंक्शन होगा, मुझे Delete करना है तो ये वाला फंक्शन होगा, मुझे Update करना है तो ये वाला फंक्शन है। मतलब क्रड ऑपरेशंस जो होते हैं हमारे, क्रिएट, रीड, Update, Delete, इन ऑपरेशंस के लिए हम लोग यहाँ पे मेथड्स डिक्लेयर करते हैं। तो हम लोग मल्टीपल डाओज भी डिफाइन कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग एक DAO बनाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक इंटरफेस डिफाइन किया है कॉन्टैक्ट DAO के नाम से और इसको एनोटेट किया है यहाँ पे मैंने एट द रेट DAO से। और इसके अंदर हमने कुछ मेथड्स डिफाइन किए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं Insert कॉन्टैक्ट है, तो यहाँ पे हम लोग कॉन्टैक्ट का ऑब्जेक्ट ले रहे हैं, तो ये डायरेक्टली Insert कर देगा इसको। अगर मैं Update कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट का ऑब्जेक्ट मिलेगा मुझे, उसको मैं Update कर दूंगा। तो ये वाले जो हमारे मेथड्स हैं हमारे Database के साथ इंटरेक्ट करते हैं, इसलिए इसको Data Access Objects कहते हैं। मतलब हमारे Database का जो डेटा है उसको एक्सेस करने के लिए ये हमारे पास कुछ मेथड्स हैं। सिमिलरली यहाँ पे मैंने Delete के लिए एक मेथड डिक्लेयर किया है और ये हमारा एक सिंपल गेट कॉन्टैक्ट्स वाला मेथड है। जितने भी हमारे कॉन्टैक्ट्स होंगे वो हम लोग इसके थ्रू एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्वेरी लगाई है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कॉन्टैक्ट, मतलब कॉन्टैक्ट टेबल के अंदर जितना भी कंटेंट है उसको उठा लो और उसकी हमें लिस्ट प्रोवाइड कर दो। तो रूम से पहले क्या होता था, ये जो क्वेरी है ये हमें एक कर्सर ऑब्जेक्ट देती थी, उस कर्सर ऑब्जेक्ट पे हम लोग लूप करते थे और उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपनी लिस्ट बनाते थे। मतलब हमारे पास डेटा था, उस डेटा से हम लोग जावा के ऑब्जेक्ट्स खुद से बनाते थे। तो जितना भी ये मैनुअल काम है, मतलब ये जितना भी हमारा Boilerplate कोड था वो अब हमारे लिए रूम हैंडल करेगा। यहाँ पे हमें डायरेक्टली लिस्ट मिल जाएगी। तो इस तरीके से हम लोग DAO डिफाइन करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग ये तीनों चीज़ें कवर करेंगे, Entities, DAO और Database. तो ये देखते हैं इसके लिए हमें क्या डिपेंडेंसी ऐड करनी पड़ेगी, किस तरीके से हम लोग डेटा को एक्सेस करेंगे। तो कोड पे चलते हैं इसके। तो ये मेरा एक एम्प्टी प्रोजेक्ट है, इसकी बिल्ड डॉट ग्रेडल में डिपेंडेंसीज ऐड करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक प्लगइन ऐड करते हैं जो कि हमारा कॉटलिन कैप्ट प्लगइन होगा। उसके बाद इसकी डॉक्यूमेंटेशन पे चलते हैं। तो रूम के बारे में आप यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। तो रूम के लिए हमें ये डिपेंडेंसीज ऐड करनी है, तो इसको कॉपी कर लेता हूँ मैं यहाँ से। तो यहाँ पे हम लोग कैप्ट का यूज़ कर रहे हैं, तो हम लोग ये वाली डिपेंडेंसी ऐड करेंगे जो कि हमारी एनोटेशन प्रोसेसिंग करेगा। तो इसको कॉपी कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हम लोग रूम को कोरूटीन्स के साथ यूज़ करने वाले हैं। ऑल्दो हमने कोरूटीन्स के ऊपर अभी बात नहीं करी है, इसको फ्यूचर में कवर करेंगे। तो इसकी भी डिपेंडेंसी ऐड कर लेते हैं। तो ये हमारी तीन डिपेंडेंसीज हैं जो हमें रूम के लिए चाहिए। तो यहाँ पे मैं कोरूटीन्स की भी डिपेंडेंसी ऐड कर देता हूँ। तो ये कोरूटीन्स का गिटहब पेज है, तो थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं यहाँ पे। तो कोरूटीन्स की कोर इंप्लीमेंटेशन के लिए हमें ये वाली डिपेंडेंसी चाहिए, तो इसको कॉपी कर लेते हैं। और Android स्पेसिफिक जो लाइब्रेरी है हमारी कोरूटीन्स की, उसको भी हमें ऐड करना होगा, तो इसको कॉपी कर लेते हैं। तो एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूँ मैंने यहाँ पे क्या किया है। तो सबसे पहले हमने कॉटलिन कैप प्लगइन यूज़ किया है, जो कि हमारा एनोटेशन प्रोसेसर है। उसके बाद यहाँ पे मैंने तीन डिपेंडेंसी ऐड करी रूम के लिए। तो यहाँ पे हम लोग रूम के साथ कोरूटीन्स का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये दो डिपेंडेंसी और ऐड करी है मैंने। ये हमारी कोर वाली लाइब्रेरी है जो कि कोर कोरूटीन्स की है, और ये हमारी Android स्पेसिफिक है। तो ये टोटल पाँच डिपेंडेंसीज हैं। तो यहाँ पे मैं सिंक करता हूँ इनको। तो हमारी बिल्ड कंप्लीट हो चुकी है। तो कोड पे चलते हैं। तो इसको मैं ऐसे क्लोज़ कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमें तीन चीज़ें बनानी है। सबसे पहले हम लोग Entity बनाएंगे, उसके बाद DAO बनाएंगे, उसके बाद अपना Database का डिक्लेरेशन करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक नई क्लास ऐड करता हूँ और इसमें नाम दूंगा कॉन्टैक्ट। ये हमारी एक डेटा क्लास होगी। तो यहाँ पे मैं डेटा सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये हमारे Database के अंदर एक टेबल होगा कॉन्टैक्ट नाम का। तो यहाँ पे मैं इसको एनोटेट करता हूँ एट द रेट Entity, और यहाँ पे हम लोग इसका टेबल नेम देंगे। तो इस तरीके से हम लोग इसका टेबल नेम पास करेंगे कॉन्टैक्ट, और इसके अंदर इसकी फील्ड्स डिफाइन करेंगे जो कि हमारे कॉलम्स होंगे। तो यहाँ पे मैं फील्ड्स डिफाइन करता हूँ और इस आईडी को मुझे प्राइमरी की बनाना है। तो यहाँ पे मैं इसको एनोटेट करूँगा प्राइमरी की, और यहाँ पे हम लोग ऑटो जनरेट वाली प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे ट्रू। तो इस तरीके से ये जो हमारी आईडी है वो ऑटो जनरेट हो जाएगी। जैसे जैसे हम लोग डेटा पुश करेंगे इसके अंदर तो हमारी आईडी जो है वो इंक्रीमेंट होती रहेगी। तो इस तरीके से हम लोग एक Entity डिफाइन करते हैं जो कि हमारा एक टेबल होगा। तो एक और फाइल ऐड करते हैं इसके अंदर जो कि हमारा DAO होगा। तो यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ कॉन्टैक्ट DAO, और इसको मैं एनोटेट करूँगा यहाँ पे एट द रेट DAO से। और जो हमारा DAO होता है वो हमारा एक इंटरफेस होता है, तो इसको मैं यहाँ पे इंटरफेस डिक्लेयर कर देता हूँ। तो इस तरीके से हम लोग एक DAO बनाते हैं। अब इसके अंदर मैं मेथड्स डिक्लेयर करूँगा। यहाँ पे हमें उनकी बॉडी नहीं देनी है, यहाँ पे सिर्फ डिक्लेरेशन करनी है कि हम लोग कौन से मेथड्स का यूज़ करने वाले हैं डेटा को एक्सेस करने के लिए। उन मेथड्स की जो इम्प्लीमेंटेशन है, क्योंकि ये हमारा इंटरफेस है, उन मेथड्स की जो इम्प्लीमेंटेशन है वो हमें रूम प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे मैं क्रड ऑपरेशंस के लिए कुछ मेथड्स डिफाइन करता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ Insert कॉन्टैक्ट के नाम से, और यहाँ पे हम लोग एक कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट लेंगे जो कि हमारी Entity है। तो इस तरीके से हम लोग एक Insert फंक्शन डिफाइन करेंगे और इसको मैं यहाँ पे एनोटेट करूँगा एट द रेट Insert. तो ये मेरा एक सिंपल Insert फंक्शन है। सिमिलरली हम लोग यहाँ पे Update के लिए बनाएंगे, Delete के लिए बनाएंगे। तो इसको मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और इसको यहाँ पे चेंज कर देते हैं, एट द रेट Update कर देते हैं इसको, और इसका भी नाम चेंज कर देते हैं, Update कॉन्टैक्ट कर देते हैं इसको।
तो ये हमारा अपडेट वाला फंक्शन है। उसके बाद यहाँ पे इसको चेंज करते हैं, एट द रेट डिलीट कर देते हैं इसको, और यहाँ पे इसको डिलीट कॉन्टैक्ट कर देते हैं। तो ये हमारे तीनों मेथड रेडी हो चुके हैं, क्रिएट, अपडेट, डिलीट। अब यहाँ पे हमें सेलेक्ट वाला मेथड डिफाइन करना है जो कि हमारा रीड वाला मेथड होगा। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ गेट कॉन्टैक्ट, और ये हमें एक लिस्ट रिटर्न करेगा कॉन्टैक्ट्स की। और इस पर मैं यहाँ पे एनोटेशन लगाऊंगा एट द रेट क्वेरी, जो हमारी क्वेरी एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ पे मैं क्वेरी पास करता हूँ सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कॉन्टैक्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास टेबल का नाम आ रहा है जो हमने टेबल नेम डिफाइन किया था। तो इस तरीके से हमारी Compile-Time Verification होती है क्वेरीज की कि हमने सही क्वेरी लिखी है कि नहीं। अगर मैं यहाँ पे कुछ और डाल देता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे ये मुझे एरर देगा कि भैया आपने गलत नाम डाल दिया है, आपका जो टेबल नेम है वो ये नहीं है। तो इस तरीके से रूम में Compile-Time Verification होता है क्वेरी का। तो ये हमारे क्रड ऑपरेशंस रेडी हो चुके हैं। अब मैंने बताया था कि हम लोग यहाँ पे कॉटलिन कोरूटीन्स का यूज़ करने वाले हैं, तो उसके पीछे क्या रीज़न है। तो यहाँ पे ये जो मैंने Database के ऑपरेशंस डिफाइन किए हैं, तो Android चाहता है कि मैंने बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट करूँ। अगर मैं इनको मेन थ्रेड पे एग्जीक्यूट करूँगा तो हमारी एक्सेप्शन आ जाएगी। तो वो चाहता है कि जितना भी लॉन्ग रनिंग टास्क हो वो हम मेन थ्रेड पे एग्जीक्यूट ना करें, उनको बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट करें। तो उसी चीज़ के लिए हम लोग यहाँ पे कोरूटीन्स का यूज़ करते हैं। कोरूटीन्स हमारी मदद करते हैं कि हम लोग इन ऑपरेशंस को बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट करें। सिमिलरली यहाँ पे हम लोग खुद से भी थ्रेड्स बना सकते हैं या एग्जीक्यूटर्स का यूज़ कर सकते हैं, बट कोरूटीन्स जो है वो एक पॉपुलर अप्रोच है जिसके थ्रू हम इंप्लीमेंट करते हैं। जनरली रूम के साथ कोरूटीन्स का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ चेंजेस कर देता हूँ जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पे कोरूटीन्स का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको सस्पेंड फंक्शन डिफाइन कर देता हूँ। तो सस्पेंड फंक्शन क्या होता है ये हम आगे बात करेंगे जब हम कोरूटीन्स के बारे में बात करेंगे। बट इतना मान लीजिए कि ये जो हमारा फंक्शन है ये हमारा बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट होगा इस सस्पेंड को डिफाइन करने से। तो इसको मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और इसको भी हम लोग यहाँ पे सस्पेंड फंक्शन बनाते हैं। सिमिलरली इसको भी सस्पेंड फंक्शन बनाते हैं। और ये जो हमारा गेट वाला फंक्शन है इसके लिए हम लोग यहाँ पे लाइव डेटा का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं लाइव डेटा डिक्लेयर कर देता हूँ। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे लाइव डेटा का यूज़ करेंगे। तो जितने भी हमारे गेट वाले ऑपरेशंस होते हैं उसके लिए हम लोग लाइव डेटा का यूज़ करते हैं। तो बिहाइंड द सीन्स रूम क्या करता है, वो चेक करता है कि इसका रिटर्न टाइप लाइव डेटा तो नहीं है। अगर वो लाइव डेटा होता है तो उसको बाय डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट करता है। मतलब ये रूम की फंक्शनैलिटी है कि रूम जो है हमारी लाइव डेटा के साथ कंपैटिबल है। जब भी वो देखता है कि ये लाइव डेटा है तो उसको बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट करता है। हमें यहाँ पे खुद से उसको सस्पेंड फंक्शन डिफाइन नहीं करना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे लाइव डेटा डिफाइन कर देता हूँ तो इसका मतलब यही है कि ये वाला जो हमारा ऑपरेशन है ये हमारा बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट होगा। तो इस तरीके से ये हमारा DAO काम करेगा। तो अब अपना Database क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक नई फाइल डिफाइन करता हूँ और इसे मैं नाम देता हूँ कॉन्टैक्ट Database. तो सबसे पहले इस पर एक Database की Annotation लगाते हैं। तो ये जो हमारी Database वाली Annotation है इसमें हमें कुछ और इन्फॉर्मेशन भी पास करनी होगी कि इसके अंदर कितने टेबल्स हैं, मतलब इस Database के अंदर कितने टेबल्स हैं, और टेबल्स जो हैं वो हमने Entities से डिक्लेयर किए हैं। तो यहाँ पे मैं इसको इन्फॉर्मेशन पास करूँगा कि भैया इसके अंदर ये वाली Entities हैं, ये हमारा एक एरे होगा, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल टेबल्स हो सकते हैं एक Database के अंदर, इसलिए एरे है ये। तो अभी के लिए हमारे पास सिर्फ एक ही Entity है। तो यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट डिफाइन करता हूँ, कॉन्टैक्ट कोलन कोलन क्लास। तो इस तरीके से हम लोग Entities डिफाइन करते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे एक वर्जन पास करना होगा। तो यहाँ पे अभी के लिए वर्जन पास करता हूँ वन।
तो ये जो वर्जन है ये जब काम में आएगा जब आप अपनी ऐप का नया वर्जन रिलीज़ करोगे। सपोज़ आपने एक नया वर्जन रिलीज़ किया है, उसमें डेटाबेसेस के कुछ चेंजेस किए हैं, तो यहाँ पे उसका वर्जन जो है आपको टू करना होगा या थ्री करना होगा। तो इस तरीके से ये वर्जन का यूज़ होगा। आगे बढ़ते हैं। तो हमारी Database की जो क्लास है इसको हमें एब्स्ट्रैक्ट बनाना होगा। तो यहाँ पे मैं इसको एब्स्ट्रैक्ट डिक्लेयर कर देता हूँ। देखेंगे आगे कि इसका ऑब्जेक्ट कैसे बनाएंगे और इसको मुझे इनहेरिट करना होगा Room Database से। तो इस तरीके से हम लोग Database की क्लास बनाते हैं। तो जो हमारी Entities थी वो तो हमने यहाँ पे लिंक कर दी हैं, मतलब जितनी भी हमारी Entities होंगी वो हम यहाँ पे लिंक कर देंगे। अब बात करते हैं कि DAO को कैसे लिंक करते हैं यहाँ पे। तो ये जो हमारा कॉन्टैक्ट DAO है उसको कैसे लिंक करेंगे इस Database के साथ। तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ जो कि हमारा एक एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन होगा और इसको मैं यहाँ पे नाम देता हूँ कॉन्टैक्ट DAO। आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। और इसका जो रिटर्न टाइप होगा वो हमारा कॉन्टैक्ट DAO होगा। तो जो हमने इंटरफेस डिफाइन किया था DAO के लिए वो यहाँ पे इसका रिटर्न टाइप होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों चीज़ें लिंक हो चुकी हैं। ये हमारी Entities हैं और यहाँ पे हमने DAO डिफाइन किए हैं। अगर आपके पास मल्टीपल डाओज होते हैं तो इस तरीके से आप यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट फंक्शंस डिफाइन कर देंगे। तो ये हमारी Database की क्लास रेडी हो चुकी है। तो जनरली लोग इसको यूज़ करने के लिए सिंगलटन पैटर्न का यूज़ करते हैं, क्योंकि एक एप्लीकेशन के अंदर सिर्फ एक ही Database का इंस्टेंस होना चाहिए, तो वहाँ पे हम लोग सिंगलटन का यूज़ करते हैं। बट अभी के लिए यहाँ पे टेस्ट करने के लिए इसको डायरेक्टली यूज़ कर लेते हैं। तो अपनी मेन एक्टिविटी पे चलते हैं और वहाँ पे इसका यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक प्रॉपर्टी डिफाइन करता हूँ लेट इनिट वैर, और यहाँ पे मैं अपना Database डिफाइन करूँगा जो कि हमारा कॉन्टैक्ट Database होगा। तो इस तरीके से मैं एक प्रॉपर्टी डिफाइन करता हूँ और यहाँ पे इसको इनिशियलाइज करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको इनिशियलाइज करता हूँ database equal to room dot. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास एक मेथड है Database बिल्डर, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। यहाँ पे हमें सबसे पहले एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट पास करना होगा और अपनी क्लास का नाम पास करना होगा जो कि हमारी Database की क्लास होगी। तो यहाँ पे मैं पास करता हूँ contact database colon colon class dot Java, और उसके बाद मुझे अपने Database का नाम पास करना होगा। तो यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ कॉन्टैक्ट डीबी, और यहाँ पे मुझे एक मेथड कॉल करना होगा डॉट बिल्ड। तो इस तरीके से हम लोग अपने Database का इंस्टेंस बनाते हैं। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे हमने Database बिल्डर मेथड का यूज़ किया है, उसको अपना कॉन्टेक्स्ट पास किया, अपनी क्लास का नाम पास किया और अपने डीबी का नाम, और उसका ये बिल्ड मेथड है उसको हमने कॉल कर दिया। तो ये हमें एक Database का ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। तो दोबारा दोहराता हूँ इस बात को, ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। जनरली लोग सिंगलटन का यूज़ करते हैं। तो सिंगलटन हम लोग आगे वाली वीडियोस में कवर करेंगे कि किस तरीके से हम लोग इसका सिंगलटन ऑब्जेक्ट बनाते हैं। अभी ये सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ के लिए मैंने बनाया है कि Database का इंस्टेंस कैसे बनाते हैं। तो इसका यूज़ करते हैं। अब Database के अंदर हमने एक प्रॉपर्टी भी डिफाइन करी थी जो कि हमारा एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास कॉन्टैक्ट DAO आ रहा है, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। और इसके अंदर हमने एक मेथड डिफाइन किया था Insert. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Insert कॉन्टैक्ट वाला मेरे पास मेथड आ रहा है, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। अपने Database के अंदर कॉन्टैक्ट Insert करते हैं। तो यहाँ पे मैं एक कॉन्टैक्ट का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। यहाँ पे मैं अभी के लिए ज़ीरो पास करूँगा क्योंकि हमारी ये ऑटो जनरेट वाली फील्ड थी, इसको मैं यहाँ पे ज़ीरो पास कर रहा हूँ तो वो अपने आप मैनेज कर लेगा। यहाँ पे मैं इसका नाम पास करता हूँ और इसका एक फ़ोन नंबर पास कर देते हैं। तो इसको कोलैप्स कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मुझे एरर दे रहा है क्योंकि हमारा सस्पेंड फंक्शन था। तो अगर मैं इस पर होवर करता हूँ तो ये मुझे बोल रहा है कि ये एक सस्पेंड फंक्शन है, या तो ये को रूटीन से कॉल होगा या एक अनदर सस्पेंड फंक्शन से। तो यहाँ पे मैं एक को रूटीन बनाता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ग्लोबल स्कोप डॉट लॉन्च। तो ये हमारे लिए एक कोरूटीन बनाएगा, उसके अंदर हम इसको कॉल करेंगे। तो इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ और इसको इसके अंदर कॉल करते हैं। तो इसकी वजह से क्या होगा, ये वाला जो हमारा ऑपरेशन है ये बैकग्राउंड थ्रेड पे एग्जीक्यूट होगा, मतलब एक नया थ्रेड बनेगा, उस पर ये ऑपरेशन परफॉर्म होगा और वो हमारे Database में ये वैल्यू Insert कर देगा। तो इसको रन करके टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप जो है वो सक्सेसफुली रन हो चुकी है। तो देखते हैं हमारे Database में कुछ Insert हुआ है कि नहीं। तो ये हमारे पास एक ऑप्शन है Database इंस्पेक्टर का, तो इस पर क्लिक करता हूँ। तो इस Database इंस्पेक्टर के अंदर यहाँ पे आपका डिवाइस आ रहा होगा, उसको सेलेक्ट करें। उसके अंदर ये जो आपका पैकेज है इसको सेलेक्ट करें, ये हमारी ऐप है, इसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको Database दिखा देगा कि इसके अंदर कौन सा Database क्रिएट हुआ है। तो हमने कॉन्टैक्ट डीबी क्रिएट किया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नाम दिया हमने कॉन्टैक्ट डीबी, उसके अंदर हमने कॉन्टैक्ट टेबल बनाई है। तो इसको मैं ओपन करता हूँ, तो यहाँ पे आप देखेंगे तीनों प्रॉपर्टीज़ हैं इसके अंदर। तो अगर मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारा यूज़र जो है वो Insert हो चुका है, मतलब जो हमारी कॉन्टैक्ट की इन्फॉर्मेशन थी वो Insert हो चुकी है। तो इस तरीके से हम लोग Database में Insert करते हैं। तो जितने भी ये मेथड्स थे हमारे, insert contact, update contact, delete contact, ये इसी तरीके से कॉल होंगे। हमें एक कोरूटीन बनाना होगा, उसके अंदर इन फंक्शंस को कॉल करेंगे क्योंकि ये हमारे सस्पेंड फंक्शन है। अब इस वाले फंक्शन को देखते हैं, ये जो हमारा गेट कॉन्टैक्ट है ये हमारा लाइव डेटा रिटर्न करेगा। तो इसको कॉल करके देखते हैं। तो वापस मेन एक्टिविटी पे जाता हूँ, इसके लेआउट फाइल पे चलते हैं और ये जो हमारा टेक्स्ट है इसी पे एक ऑन क्लिक लगा देते हैं। तो यहाँ पे मैं एक ऑन क्लिक फंक्शन कॉल करता हूँ यहाँ पे और इसमें नाम देता हूँ गेट डेटा और यहाँ पे मैं ऑल्ट एंटर प्रेस करता हूँ और इस मेथड को क्रिएट कर लेते हैं। तो जैसे ही हमारे इस टेक्स्ट व्यू पे क्लिक होगा तो हमारा ये वाला फंक्शन कॉल होगा। तो ये हमारा एक फंक्शन डिफाइन हो चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं Database का यूज़ करता हूँ, database dot contact DAO dot get contact, और इसका जो रिटर्न टाइप था वो हमारा एक लाइव डेटा था जो कि हमें एक कॉन्टैक्ट की लिस्ट देगा, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो इसका जो रिटर्न टाइप है वो एक लाइव डेटा है, तो उसको हम लोग यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे। तो लाइव डेटा के बारे में हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस पर कॉल करता हूँ डॉट ऑब्जर्व और यहाँ पे मैं दिस पास करूँगा जो कि हमारा लाइफ साइकिल ओनर है, और यहाँ पे हम लोग ऑब्जर्वर लगाएंगे। तो इस तरीके से हम लोग इसको ऑब्जर्व करेंगे। जैसे ही हमारे Database में कोई नई चीज़ें ऐड होंगी, मतलब नए कॉन्टैक्ट्स ऐड होंगे, तो ये हमारा मेथड कॉल हो जाएगा क्योंकि ये लाइव डेटा है। जैसे जैसे डेटा में अपडेट होते रहेंगे तो ये हमारा फंक्शन कॉल होता रहेगा, जिससे हमें इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी कि आपका Database अपडेट हो रहा है। तो अभी के लिए यहाँ पे एक लॉग स्टेटमेंट लगाते हैं, लॉग डॉट डी, और यहाँ पे मैं अभी के लिए पास कर देता हूँ CheezyCode, ये हमारा टैग है। और यहाँ पे मैं इट का यूज़ करूँगा जो कि हमारी कॉन्टैक्ट लिस्ट है, इट डॉट टू स्ट्रिंग। तो इस तरीके से हम लोग इसको लॉग करेंगे। जैसे आप अपने टेक्स्ट व्यू पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये वाला फंक्शन कॉल होगा और इस फंक्शन के अंदर हम लोग इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो इसको रन करता हूँ। तो अभी के लिए हमारे Database में दो एंट्री हो चुकी होंगी, क्योंकि ये जो हमारा ऑन क्रिएट है ये दोबारा से कॉल हुआ है और ये वाला जो हमारा फंक्शन है ये दोबारा से कॉल हुआ है। तो हमारे पास दो एंट्री हो गई होंगी इस नाम की। तो अगर मैं यहाँ पे अपना Database इंस्पेक्टर खोलता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों एंट्री आ रही है यहाँ पे, मतलब कॉन्टैक्ट टेबल के अंदर हमारे पास दो एंट्री आ चुके हैं। तो अब इस टेक्स्ट व्यू पे क्लिक करते हैं।
और अपना लॉकेट खोलते हैं। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ Cheezy Code. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास Cheezy Code वाली एंट्री आ रही है। तो यहाँ पे हमारे पास दो कॉन्टैक्ट्स आ रहे हैं। तो जो कॉन्टैक्ट हमारे पास Database में थे वो यहाँ पे भी डिस्प्ले हो रहे हैं। तो इस तरीके से हम लोग गेट वाले ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। तो ये था हमारा Room Database के बारे में एक इंट्रोडक्टरी वीडियो। तो आगे वाली वीडियोस में हम लोग और चीज़ें कवर करेंगे। तो आखिरी में एक इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पे ये है कि ये वाला जो कोड लिखा है मैंने, ये सिर्फ टेस्ट करने के लिए लिखा है। प्रोडक्शन रेडी ऐप्स में हम लोग सिंगलटन पैटर्न का यूज़ करते हैं अपने Database के ऑब्जेक्ट बनाने के लिए। तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, उसके साथ साथ और भी चीज़ें देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद। ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ गुड गुड मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.